हेलो दोस्तों, jharkhandtalk में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे हो विद्रोह के बारे में, जो हुआ था 1820 से 1821 के बीच। ये इस सीरीज़ का आठवां लेक्चर है। इससे पहले के लेक्चर्स को आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। मैंने झारखंड के बहुत सारे इंपॉर्टेंट विद्रोहों के बारे में डिटेल से बताया हुआ है। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले आप लोगों को हो लोगों के बारे में बता दूं कि इनका जो निवास स्थान था, मतलब जहां ये लोग रहते थे, उस जगह को ये हो देशम कहते थे। इसका मतलब होता है हो जाति का देश या हो लोगों का देश। एक्चुअली ये जो देशम है इसको हो में दिसुम प्रोनाउंस किया जाता है, हो दिसुम। आप लोगों ने सुना होगा अबुआ दिसुम अबुआ राज, ये वही दिसुम है। अबुआ दिसुम अबुआ राज का मतलब होता है हमारा देश हमारा राज, मतलब कि हमारा देश है तो हम ही लोगों द्वारा राज या शासन भी किया जाएगा। तो हो लोग जहाँ रहते थे उसको हो दिसुम या कोल्हान के नाम से जाना जाता था। कोल्हान मतलब कोल लोगों का स्थान, इन लोगों को कोल भी कहा जाता था। तो इन लोगों पर, इन लोगों पर मतलब कि हो दिसुम या कोल्हान पर कभी मुगलों या मराठों का अधिकार नहीं था। मतलब कि जब मुगलों का शासन था तब पूरा झारखंड मुगलों के अधीन था, लेकिन कोल्हान का क्षेत्र कभी उनके प्रत्यक्ष नियंत्रण मतलब कि डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं था, क्योंकि इसका कारण था कि ये घने जंगलों वाला इलाका था, यहाँ तक पहुँच पाना काफ़ी मुश्किल होता था, इसीलिए इन लोगों पर कभी किसी का प्रत्यक्ष नियंत्रण या डायरेक्ट कंट्रोल नहीं था। लेकिन कोल्हान का क्षेत्र पोड़ाहाट के सिंह राजाओं के अंतर्गत आता था। तो पोड़ाहाट राजाओं का इन पर प्रभाव था, लेकिन हो लोग पोड़ाहाट राजाओं को कभी नियमित कर मतलब कि टाइमली कर नहीं देते थे, केवल कभी-कभी उपहार या भेंट की तरह कुछ दे दिया करते थे। तो इस तरह काफ़ी लंबे समय तक किसी बाहरी राजा के नियंत्रण से मुक्त या स्वतंत्र रहने के कारण हो लोग स्वतंत्रता प्रेमी और लड़ाकू स्वभाव के भी हो गए थे। जब भी कोई इन पर नियंत्रण करने की कोशिश करता या इनको अपने अधीन करने की बात करता तो ये विद्रोह कर देते थे, तुरंत लड़ने पर उतर आते थे। इसलिए जब अंग्रेज यहाँ आए, मतलब कि ईस्ट इंडिया कंपनी का जब झारखंड में प्रवेश हुआ, तब इन लोगों को लड़ाका कोल के नाम से जाना जाने लगा। इनके लड़ाकू नेचर की वजह से ये लड़ाका कोल के नाम से प्रसिद्ध हो गए। लेकिन पोड़ाहाट का राजा जगन्नाथ सिंह हो लोगों पर अपना नियंत्रण स्थापित करना चाहता था, तो इसके लिए उसने अंग्रेजों से मदद मांगी। 1820 में जगन्नाथ सिंह मेजर रपसेज के साथ सेना लेकर हो दिसुम में गया और हो लोगों को अपने अधीन करना चाहा, तो इसके विरुद्ध में हो लोगों ने विद्रोह कर दिया। और 1820 में चाईबासा में रोरो नदी के किनारे अंग्रेजों और हो लोगों के बीच युद्ध हुआ। मेजर रपसेज की सेना ने हो लोगों के विद्रोह का दमन किया, क्योंकि हो लोग तीर धनुष भाला और लाठी डंडा लेकर लड़ रहे थे और अंग्रेजी सेना के पास बंदूकें और गोला बारूद थे। इसी कारण हो लोग अंग्रेजों से हार गए। लेकिन इसके बावजूद भी हो देसम या कोल्हान के केवल उत्तरी भाग के लोग शांत हुए थे। उत्तरी भाग के लोग ही राजा को कर देने के लिए तैयार हुए थे।
लेकिन दक्षिणी भाग के जो हो लोग थे वो शांत नहीं हुए थे, उन्होंने विरोध करना जारी रखा था और कोल्हान से सटे जो बाहरी इलाके थे वहाँ काफ़ी लूटपाट भी ये लोग मचा रहे थे। तो पोड़हाट के राजा ने अंग्रेजों से दोबारा मदद मांगी और इस बार 1821 में कर्नल रिचर्ड को हो लोगों पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए भेजा गया। तो कर्नल रिचर्ड के नेतृत्व में एक बड़ी सेना को दक्षिणी भाग के हो लोगों को नियंत्रण में करने के लिए भेजा गया। इस बार हो लोगों ने कर्नल रिचर्ड की सेना का एक महीने तक सामना किया, लेकिन वही बात है कि तीर धनुष कब तक गोली बंदूक के सामने टिकते। तो एक महीने के बाद हो लोगों ने सोचा कि अब विरोध करने से फायदा नहीं है, इससे अच्छा है समझौता कर लेना चाहिए। तो अंग्रेजों और हो लोगों के बीच समझौता हुआ। तो अंग्रेजों द्वारा समझौते की दो शर्त रखी गई। पहला कि हो दिसुम या कोल्हान के सभी लोग ईस्ट इंडिया कंपनी की अधीनता स्वीकार करेंगे और दूसरा कि हो लोग पोड़हाट के राजा को प्रतिहल आठ आना सालाना कर देंगे। तो इन्हीं संधि के साथ हो विद्रोह तो शांत हो गया, लेकिन इसके बाद भी हो लोगों ने 1831 और 32 का जो कोल विद्रोह हुआ था उसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। इस कोल विद्रोह की बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो इसी समझौते के साथ 1820-21 का हो विद्रोह शांत हो गया। तो इस हो विद्रोह में आपको ईयर 1820 से 1821 आपको याद रखना है। और हो विद्रोह में चाईबासा में रोरो नदी के किनारे अंग्रेजों और हो लोगों के बीच लड़ाई हुई थी और इस विद्रोह को दबाने वाले अंग्रेज थे मेजर रपसेज और कर्नल रिचर्ड। पहले मेजर रपसेज आया था, बाद में कर्नल रिचर्ड को भेजा गया था। तो हो विद्रोह में बस इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझसे इन सोशल मीडियाज़ पर जुड़ सकते हैं या मुझे इस मेल आईडी पर मेल भी कर सकते हैं। Thank you so much. जोहार।